नमस्कार दोस्तो ग्यान गंगा यूटीब चनल में आपका स्वागत है। दोस्तो आज हम आपको स्रावण के सम्मार की रत कथा बताने जा रहे है। इसरावन सुमार की कथा के अनुसार अमरपूर नगर में एक धनी व्यापारी रहता था। दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था। नगर में उस व्यापारी का सभी लोग मान सम्मान करते थे। इतना सब कुछ होने पर भी वह व्यापारी अंतर मन्से बहुत था क्योंकि उस व्यापारी का कोई पुत्र नहीं था। दिन रात उसे एक ही चिंता सताती रहती थी कि उसकी म्रत्यू के बाद उसके इतने बड़े व्यापार और धन संपत्ति को कौन समालेगा। पुत्रपानी की इच्छा से वह व्यापारी प्रती सुमवार भगवान श चलाय करता था। उस व्यापारी की भक्ती देखकर एक दिन पारवती जी ने भगवान शिव से कहा ये प्रानात यह व्यापारी आप का सच्छा भक्त है कितने दिनों से यह सुमवार का व्रत और पूजान नियमित कर रहा है। भगवान आप इस व्यापारी की मनोकामना अवश्य पूर्ण करे। भगवान शियों ने मुस्कराते हुए कहा, ये पारवती इस संसार में सब को उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ती होती है। प्राणी जैसा कर्म करते हैं, उन्हें वेसा फल प्राप्त होता है। इसके बावजूद पारवती जी नहीं मानी। उन्होंने आगरह करते हुए कहा, नहीं प्राणनात। आपको इस व्यापारी की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी। यह आपका अनन्य भक्त है। प्रती सुमवार आपका विधिवत वरत रखता है। और पूजा अर्चना के बाद आपको भोग लगाकर एक समय भोजन ग्रहन करता है। आपको इसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान देना ही होगा। पारवती का इतना आगरह देखकर भगवान शियों ने कहा तुम्हारे आगरह पर में इस व्यापरी को पुत्र प्राप्ती का वर्दान देता हूँ। लेकिन इसका पुत्र सोलह वर्ष से अधिक जीवित नहीं रहेगा। उसी रात भगवान शियों ने स्वप्न में उस व्यापरी को दर्शन देकर उसे पुत्र प्राप्ती का वर्दान दिया। और उसके पुत्र के सोलह वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बताई। बगवान के वर्दान से व्यापारी को खुशी तो हुई लेकिन पुत्र की अल्पाईू की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया। व्यापारी पहले की तरह सुमवार का विधिवत बृत करता रहा। कुछ महिने के पश्चात उसके घर अती सुन्दर पुत्र उत्पन् पुत्र जन्म से व्यापारी के घर में खुशिया भर गई बहुत धुमधाम से पुत्र जन्म का समारोह मनाया गया व्यापारी को पुत्र जन्म की अधिक खुशी नहीं हुई क्योंकि उसे पुत्र की अलपायू के रहस्य का पता था यह रहस्य घर में किसी को नहीं मालूम था विद्वान भ्रह्मनों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा जब अमर बारह वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे वारानसी भिजने का निश्चे हुआ व्यापारी ने अमर के मामा दीब चंद को बुलाया और कहा कि अमर को शिक्षा प्राप्त करने के लिए वारानसी छोड़ाओ अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया रास्ते में जहां भी अमर और दीपचंद रातरी में विश्राम के लिए ठहरते थे, वहीं यग्य करते और ब्रहमनों को वोजन कराते थे लंबी यात्रा के बाद अमर और दीपचंद एक नगर में पहुचे उस नगर के राजा की कन्या के विवा की खुशी में पूरे नगर को सयाय गया था निश्चित समय पर बारात आ गई लेकिन वर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने की कारण बहुत चिंतित था उसे इस बात का भैस अता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर कही वह विभा से इंकार ना कर दे इसे से उनकी बदनामी भी होगी वर के पता ने अमर को देखा तो उसके मस्तिशक में एक विचार आया उसने सोचा क्यों न इस लड़के को दुलहा बना कर राजकुमारी से विभा करा दूँ विभा के बाद इसको धन दे कर विधा कर दूँगा और राजकुमारी को अपने नगर में ले जाऊँगा वर के पता ने इसी संबंध में अमर और दीब चंद से बात की दीब चंद ने धन मिलने के लालच में वर के पता की बात स्विकार कर ली अमर को दुलहे के वस्त्र पहना कर राजकुमारी से विभा करा दिया गया राजा ने बहुत सा धन देकर राजकुमारी को विदा किया अमर जब लोट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की ओरनी पर लिख दिया राजकुमारी चंद्रिका तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ था मैं तो वारानसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ अब तुम्हें जिस नव यूवक की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है जब राजकुमारी ने अपनी ओरनी पर लिखा हुआ पड़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इनकार कर दिया राजा ने सब बाते जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ वारानसी पहुच गया अबन ने गुरुकुल में पढ़ना शुरूर कर दिया जब अमर की आयू सोला वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यग्य किया यग्य की समापती पर भ्रह्मनों को भुजन कराया और खूब अन्नवस्त्रदान किया राज को अमर अपने शयन कक्षम में सो गया शिव के वर्दान की अनुसार शयना वस्था में ही अमर के प्राण पकहेरू उड़ गये सुर्योदय पर मामा अमर को म्रत देखकर रोने पीटने लगा आसपास के लोग भी एकत्र होकर तुख प्रकट करने लगे मामा के रोने विलाब करने के स्वर समीप से गुजरते हुए भगवान शिव और माता पारवती ने भी सुने पारवती जी ने भगवान से कहा प्राणनात मुझे से इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे है आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें भगवान शिव ने पारवती जी के साथ अद्रश्य रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो पारवती जी से बोले पारवती यह तो उसी व्यापारी का पुत्र है मैंने इसे 16 वर्ष की आयू का वर्दान दिया था इसकी आयू तो पुरी हो गई पारवती जी ने कहा पारवती जी ने फिर भगवान शिव से निवेधन किया हे प्राणनात आप इस लड़के को जीवित करे नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की म्रत्यू के कारण रो रोकर अपने प्राणों का त्याक कर देगे इस लड़के का पिता तो आपका परम भक्त है वर्षों से सुमवार का वरत करते हुए आग को भोग लगा रहा है परवती के आगरह करने पर भगवांशियू ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछ ही पल में वह जीवित होकर उठ बेठा शिक्षा समाब्त करके अमर मामा के साथ अपने नगर की और चल दिया दोनों चलते हुए उसी नगर में पहुँचे जहां अमर का विवहा हुआ था उस नगर में भी अमर ने यग्य का आयोजन किया समीप से गुजरते हुए नगर के राजा ने यग्य का आयुजन देखा राजा ने अमर को तुरंट पहचान लिया यग्य समाम्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत साथ धन वस्तर देकर राजकुमारी के साथ विदा किया रास्ते में सुरक्षा के लिए राजा ने बहुत से सेनिकों को भी साथ भेजा दीपचंद ने नगर में पहुचते हुई एक दूद को घर भेज कर अपने आगमन की सूचना भेजी अपने बेटे अमर की जीवित वापस लोटने की सूचना से व्यापारी बहुत प्रसंद हुआ व्यापारी ने अपनी पत्नी के साथ स्वयम को एक कमरे में बंद कर रखा था भोके प्यासे रहकर व्यापारी और उसकी पत्नी बेटी की प्रतिक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिग्या कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटी की मरत्यू का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण त्याग देगे व्यापारी अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुचा अपने बेटे के विवहा का समाचार सुनकर पुत्र वधू राजकुमारी चंद्रिका को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा उसी राद भगवान श्यू ने व्यापारी के स्वपन में आकर कहा हे श्रेश्ठी मैंने तेरे सोमवार के वरत करने को और वरत कता सुनने से प्रसंद होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है व्यापारी बहुत प्रसंद हुआ सोमवार का वरत करने से व्यापरी के घर में खुशिया लोटाई शास्तरों में लिखा है कि जो इस्तरी पुरुष सोमवार का विधीवत वरत करते और वरत कथा सुनते है उनकी सभी इच्छाय पूरी होती है तो आपको यह सोमवार की कता इस विडियो में हमने बताई है आगे और भी ऐसी कताये सुनने के लिए जानने के लिए ग्यांगंगा यूट्ईوب चैनल को सब्सक्राइब करें और यह वीडियो पसंद आया हो आपको इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ग्यान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्रेब करें तो हमारे इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद